सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों। आशा है बच्चों आप अपने घर पर स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और खुश होंगे। तो बच्चों, आज हम हिंदी की कक्षा में कुछ नया करेंगे और वो है हमारा जानवरों के नाम। आपको पता है जानवरों, इंग्लिश में हम उसे एनिमल्स कहते हैं। आज हम उनके नेम, उनके नाम के बारे में जानेंगे और उनके व्यवहार के बारे में जानेंगे। ठीक है बच्चों, तो जानवरों के नाम, जानवरों के नाम, कितने सारे जानवर होते हैं। जैसे गायें। गाय क्या करती है बेटा? गाय हमें दूध देती है। गाय हमारे लिए, कहते हैं ना, गाय हमारी माता है। गाय गाय क्या खाती है? गाय हरी हरी घास खाती है, रोटी खाती है और गाय एक पालतू पशु भी है। गाय एक पालतू पशु है, इसका रंग सफ़ेद भी होता है, यह काले रंग की भी होती है और भूरे रंग की भी होती है। तो हमारा जो पहले जानवर के नाम में है वो है गायें। गायें। बकरी बकरी। बकरी भी एक पालतू पशु होता है बच्चों, जो हमें दूध देता है और हम इसे घर पर भी पालते हैं। हरी हरी घास खाता है। बकरी की बहुत सारी जातियाँ प्रजातियाँ होती हैं, कोई बड़ी होती है, कोई छोटी होती है और ये काफ़ी रंगों में होती है। काली, भूरी, ब्राउन, सफ़ेद। इनके कभी सींग बड़े होते हैं, कुछ बकरियों के सींग छोटे होते हैं और बकरी का दूध बहुत ही पौष्टिक होता है, स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। तो हमारा जो ये जानवरों में जो नाम है वो है बकरी। गधा गधा गधा। गधा बच्चों यह भी पालतू जानवर होता है जो सामान, भारी सामान ढोने में हमारी मदद करता है और यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर उस सामान को ले जाता है। गधा यह भी हरी हरी घास खाता है। गधा। हाथी। हाथी भी बच्चों कहीं जगह पर, कुछ कुछ जगह पर पालतू जानवर होते हैं जो वजन उठाते हैं। लकड़ी का भारा भारा, भारी भारी वजन को वो उठा सकते हैं। ठीक है बच्चों, हाथी।
चीता। बच्चों, चीता बहुत तेज दौड़ता है और ये जंगलों में होता है, ये जंगली जानवर होता है, ये मांस खाता है, ठीक है? चीता, इसके जो शरीर पर डॉट्स होते हैं ब्लैक कलर के डॉट्स बड़े बड़े चीता। गीदड़ गीदड़, यह भी जंगलों में रहते हैं और यह मतलब यह भी मांस खाते हैं। बहुत तेज, बहुत चालाक होते हैं स्वभाव के। बाघ बाघ। बच्चों, बाघ जो है वो हमारा राष्ट्रीय पशु है। बाघ। और इसके शरीर पर धारियाँ होती हैं। धारियाँ लंबी लंबी काले रंग की, ठीक है? तो बच्चों, ये हमारे गाय, गधा, बकरी, चीता, हाथी, गीदड़, बाघ, ये हमारे जानवरों के नाम हैं जो आपको अपनी नोटबुक में लिखने हैं और सुंदर सुंदर फॉर्मेशन के साथ लिखने हैं बच्चों। ओके, बाय बच्चों, टेक केयर।